हेलो गाइस, आज हम लोग पढ़ेंगे geography और geography में हमारा आज का टॉपिक है भारत का अपवाह तंत्र river system. इससे पहले देखेंगे अपना फैक्चुअल क्वेश्चन। तो देखिए इंडिया और ओमान के बीच जो एक्सरसाइज होती है उसका नाम है फ्रेंड्स नसीम अल बहर और अल नगा। तो देखिए नसीम अल बहर जो है वो नेवल एक्सरसाइज है और अल नगा जो है वो मिलिट्री एक्सरसाइज है। तो ये दोनों ही नाम ओमान के साथ एक्सरसाइज होती है इंडिया की, उससे जुड़े हुए याद रखिएगा। अब देखेंगे हम अपना टॉपिक। तो देखिए फ्रेंड्स, अपवाह तंत्र से तात्पर्य नदियों के उस जाल या तंत्र से है जिससे धराती धरातलीय जल प्रभावित होता है। तो देखिए क्या होता है ना कि आपने जैसे आप मैप देखेंगे तो आपको क्या दिखेगा कि खूब सारी नदियाँ बहती हुई दिखती हैं, है ना, मैप में। तो हमारे भारत में तो काफ़ी सारी नदियाँ हैं। तो देखिए जिस ध, मतलब जिस धरातल से, जो जिस ज़मीन से जल प्रवाहित होता है उसके तंत्र या जाल को, ठीक है, उस जल प्रभावित होने वाले तंत्र या जाल को अपवाह तंत्र कहते हैं, ठीक है। नदी तंत्र द्वारा जिस क्षेत्र का जल प्रभावित होता है उसे अपवाह द्रोणी कहते हैं। और देखिए जिस जगह का, है ना, जिस जगह, जिस क्षेत्र का जल प्रवाहित होता है उसे अपवाह द्रोणी कहते हैं। भारत के अपवाह तंत्र का नियंत्रण मुख्यतः भौगोलिक स्थलाकृतियों द्वारा होता है। तो देखिए जैसी भौगोलिक स्थलाकृति होगी, पर्वत है, पठार है, उस तरीके का अपवाह तंत्र होता है। इस आधार पर भारतीय नदियों को दो मुख्य वर्गों में विभाजित किया जाता है, हिमालय की नदियाँ और प्रायद्वीपीय नदियाँ। अगर आप भारत का मैप देखेंगे तो ऊपर है हिमालय और नीचे आप देखेंगे प्रायद्वीपीय भारत है हमारा, जो साउथ इंडिया है। तो इस तरीके से इंडिया जो नदियाँ भी है वो दो पार्ट में डिवाइड होती है, जो हिमालय से निकलती हैं और जो प्रायद्वीपीय भारत से निकलती हैं। <coughs> भारत के दो मुख्य भौगोलिक क्षेत्रों से उत्पन्न होने के कारण हिमालय और प्रायद्वीपीय नदियाँ एक दूसरे से भिन्न हैं। तो क्या होता है, ये दो अलग क्षेत्रों से उत्पन्न होती हैं, इस कारण ये एक दूसरे से भिन्न होती हैं। कैसे? हिमालय की अधिकांश नदियाँ बारहमासी हैं। देखिए हिमालय से जो नदी निकलती है ना वो ग्लेशियर से निकलती है, तो क्या होता है उसको ग्लेशियर से कंटिन्यूस पानी मिलता है तो वो बारह महीने बहती है, ठीक है, बारह महीने उसमें पानी रहता है। इसमें वर्ष भर जल उपलब्ध रहता है क्योंकि इन्हें वर्षा के अतिरिक्त ऊंचे पर्वतों से पिघलने वाले हिम द्वारा जल प्राप्त होता है, ठीक है। अधिकांश प्रायद्वीपीय नदियाँ मौसमी है क्योंकि इनका प्रभाव वर्षा पर निर्भर करता है। जो प्रायद्वीपीय नदियाँ हैं फ्रेंड्स वो क्या होता है उनमें वो वर्षा पर निर्भर करती हैं। अगर वर्षा अच्छी होती है तो वो मतलब अगर वर्षा के वर्षा के मौसम में उनमें पानी अच्छा रहेगा और कम वर्षा के टाइम पे या तो पानी वो सूख जाती है या कम पानी रहता है, तो ये वर्षा पर निर्भर करता है इनका प्रभाव। हिमालय की दो मुख्य नदियाँ सिंधु तथा ब्रह्मपुत्र इस पर्वतीय श्रृंखला के उत्तरी भाग से निकलती हैं। इन नदियों ने पर्वतों को काटकर गॉर्ज का निर्माण किया है। देखिए अगर आप हिमालय देखेंगे तो आप देखेंगे सारी नदियाँ हिमालय के दक्षिण की तरफ से निकलती हैं, लेकिन जैसे सिंधु और ब्रह्मपुत्र नदी है वो क्या करती है, हिमालय के उत्तर नॉर्थ साइड से निकलती है।
और क्या करती है ये आ, उस तरफ से निकलती है तो देखिए इसने पर्वतों को काट कर वो अपना जगह बनाती है निकलने की, तो पर्वतों को काट के इन्होंने गॉर्ज का निर्माण किया है। हिमालय नदियाँ गहरे महाखड्डों से होकर गुजरती हैं। ये क्या है, जब निकलती हैं तो ये गहरे गड्ढे से बना देती हैं, उनसे होकर ये निकलती हैं नदियाँ, जो हिमालय के उत्थान के साथ साथ अपरदन क्रिया के द्वारा निर्मित हुए हैं। जो हिमालय बना उसमें अपरदन हुआ, अपरदन यानी धीरे धीरे टूटता है जब, तो उसके द्वारा ये निर्मित हुए हैं। ये नदियाँ अपने पर्वतीय मार्ग के साथ वी आकार की घाटियाँ, छिपरिकाएँ, जलप्रपात का निर्माण करते हुए मैदानी भाग में प्रवेश करने के उपरांत अनेक स्थलाकृतियाँ तथा समतल घाटियाँ, गोखुर झील, बाढ़कृत मैदान, गुफित वाहिकाएँ तथा डेल्टा का निर्माण करती है। जब ये नदियाँ निकलती हैं ना फ्रेंड्स, तो ये अपने रास्ते में बहुत सारी आकृतियाँ बनाती है, जैसे वी आकार की घाटी बनाएगी, छिपरिकाएँ, या दे, आप देख सकते हैं जो हमारे वाटरफॉल्स हैं, जलप्रपात है ना। और जो स्थल स्थल पर क्या जैसे समतल घाटियाँ हैं, गोखुर झील, इनको सबको हम बाद में आपको चित्र दिखा के अच्छे से समझाएंगे जब हम आपको सारी आकृतियाँ पढ़ाएंगे अलग अलग। तो देखिए बाढ़कृत मैदान, गुम्फित वाहिकाएं, डेल्टा बनाती है, ये सारी चीज़ें नदियाँ जो है अपने रास्ते में बनाती हैं। हिमालय से निकलने वाली नदियों का हिमालयी क्षेत्र में अपवाह क्षेत्र टेढ़ा मेढ़ा है तथा मैदानी भागों में सर्पाकार बहती है तथा अपना रास्ता बदलती रहती है। हिमालय से जो फ्रेंड्स नदियाँ निकलती हैं उनका अपवाह क्षेत्र हिमालय में तो कैसा है, टेढ़ा मेढ़ा है, लेकिन मैदानी भाग में कैसी है, सर्पाकार बहती हैं और रास्ता बदलती रहती हैं। हिमालय से निकलने वाली कोसी नदी, जिसे बिहार का शोक कहा जाता है, अपने मार्ग परिवर्तन के लिए कुख्यात है। तो देखिए हिमालय से जो कोसी नदी निकलती है वो अपना मार्ग इतना ज़्यादा बदलती है कि उसको बिहार का शोक कहते हैं, क्योंकि अगर देखिए बारह मार्ग बदलने से क्या होता है, बाढ़ आ जाती है, ठीक है, लोगों को नुकसान होता है, इसलिए इसे बिहार का शोक कहते हैं। चूँकि यह नदी अब पर्वतों के ऊपरी भागों से भारी मात्रा में अवसाद लाकर मैदानी भागों में जमा करती है, जिससे इस नदी का मार्ग अवरुद्ध हो जाता है, जिस कारण ये अपना मार्ग बदल लेती है। देखिए क्या है ना, जब नदी हिमालय से निकलती है तो वो खूब सारे पत्थर जैसे तोड़ती जाती है और अपने साथ लेकर जाती है गाद, ठीक है, मिट्टी और ये सब। उसके बाद क्या है, ये बिछा देती है अपने मार्ग में। तो क्या होता है कि जब उसका मार्ग भर जाता है नदी का, तो वो उसके ऊपर बहेगी या दूसरे मार्ग से बहेगी, तो इसके कारण ये अपना मार्ग बदल लेती है जब उसका खुद का मार्ग अवरुद्ध हो जाता है। प्रायद्वीपीय पठार पर पश्चिम की ओर बहने वाली नदियाँ ज्वार नदमुख एस्चुरी का निर्माण करती हैं। अगर आप साउथ इंडिया देखेंगे, प्रायद्वीपीय पठार की तरफ जो पश्चिम की ओर बहती है ना, जो देखिए एक पूर्वी तट है एक पश्चिमी तट है, तो जो पश्चिम की तरफ नदियाँ बहती हैं वो ज्वार नदमुख एस्चुरी बनाती हैं वो। तो देखिए एस्चुरीज डेल्टा क्या होता है, डेल्टा में क्या है, नदियाँ कई सारी धाराओं में बढ़ जाती है अलग अलग, है ना, पंजे जैसी आपको दिखेंगी, अलग अलग धाराओं में बढ़ जाएंगी खूब सारी, तो वो डेल्टा। एस्चुरी क्या है, वो अलग अलग धाराओं में नहीं बढ़ती, डायरेक्ट वो समुद्र में मिल जाती है, तो एस्चुरीज का निर्माण करती है। नर्मदा व ताप्ती के अलावा शरावती, मांडवी, ज्वारी, भरतपुझा, पेरियार, पंबा आदि नदियाँ पश्चिम की ओर बहती हैं। तो देखिए ज़्यादातर नदियाँ पूर्व की तरफ ही बहती हैं क्योंकि ढाल पूर्व की तरफ है, लेकिन कुछ नदियाँ हैं जो पश्चिम की तरफ बहती हैं, उनमें एग्जाम्पल पूछ सकते हैं कौन सी नदियाँ बहती हैं, तो नर्मदा और ताप्ती तो बड़े एग्जाम्पल। उसके बाद छोटी नदियाँ जैसे शरावती, मांडवी, जुआरी, भरतपूजा, पेरियार, पंबा, ये नदियाँ बहती हैं पश्चिम की ओर। प्रायद्वीपीय पठार की मुख्य नदियाँ जैसे महानदी, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी पूर्व की ओर बहती हैं। और देखिए जो बाकी नदियाँ हैं आप देख सकते हैं वो पूर्व की ओर बहती हैं, बंगाल की खाड़ी में गिरने से पूर्व डेल्टा का निर्माण करती हैं। तो ये बंगाल की खाड़ी में गिरती है और डेल्टा बनाती हैं। और जो महानदी, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी है। प्रायद्वीपीय अपवाह तंत्र हिमालय अपवाह तंत्र से पुराना है। देखिए फिर जो हिमालय का निर्माण है ना वो सबसे बाद में हुआ है। जब निर्माण हो रहा था तो हिमालय का निर्माण सबसे बाद में हुआ है। तो हिमालय जो अपवाह तंत्र है वो नया है। हिमालय तो देखते कहते हैं अभी भी बन रहा है, अभी भी वो उठ रहा है। और जो प्रायद्वीपीय अपवाह है वो पुराना है, ठीक है, पहले से बना हुआ नदी तंत्र है वो। प्रायद्वीप प्रायद्वीपीय के उत्तरी भाग से निकलने वाली चंबल, सिंध, बेतवा, केन आदि नदी यमुना की सहायक नदियाँ हैं। अब देखिए प्रायद्वीप जो भारत है उसके जो उत्तरी भाग से कुछ नदी निकलती है, चंबल, सिंध, बेतवा, केन, ये यमुना की सहायक नदी है। यमुना नदी जबकि हिमालय की मतलब हिमालय नदी है तो, और गंगा नदी तंत्र का अंग है और ये सब लास्ट में गंगा नदी में मिल जाती हैं। अन्य प्रमुख नदी तंत्र महानदी, गोदावरी, कृष्णा और कावेरी हैं। प्रायद्वीपीय नदियाँ एक निश्चित मार्ग पर चलती हैं तथा विसर्प का निर्माण नहीं करती हैं। जो प्रायद्वीपीय नदियाँ हैं उनका एक निश्चित मार्ग बना हुआ है, क्योंकि वहाँ का देखिए पठार है वहाँ पे ज़्यादातर, तो वो अपने एक निश्चित मार्ग पर चलती है, विसर्प नहीं बनाती। ये नदियाँ बरसाती है अतः इनमें पानी की मात्रा घटती बढ़ती रहती है। प्रायद्वीपीय मैंने आपको बताया कि इनमें पानी जो है वो वर्षा पर निर्भर करता है इनका, ये बरसाती है मतलब वर्षा में इनका पानी ज़्यादा बढ़ता है, बाद में कम हो जाता है, तो वर्षा के अनुसार इनकी मात्रा घटती बढ़ती रहती है। प्रायद्वीपीय नदी तंत्र में नर्मदा और ताप्ती ऐसी नदियां हैं जो भ्रंश घाटी से होकर बहती हैं। देखिए जो नर्मदा और ताप्ती नदियां हैं वो भ्रंश घाटी से बहती हैं, है ना, वो उनने अपना एक मार्ग बना लिया है, उधर ही से वो निकलती हैं काट के, मतलब तभी अब ये पूर्व की तरफ नहीं जाती है, ये पश्चिम की तरफ बहती है क्योंकि ये भ्रंश घाटी से बहती हैं। तटीय नदियाँ विशेष रूप से पश्चिमी तट की नदियाँ अपेक्षाकृत कम लंबी और इनका जलग्रहण क्षेत्र सीमित है। जो पश्चिम की ओर जाती हैं नदियाँ वो कम लंबी है और उनका जलग्रहण क्षेत्र सीमित है। अंतःस्थलीय प्रवाह क्षेत्र की नदियाँ वर्ष के कुछ हिस्सों में बहती हैं तथा शेष में विलुप्त हो जाती हैं। तो देखिए जो अंता मतलब स्थल के अंदर से ही बन निकलती हैं और वहीं पर आ, मतलब नदियाँ वर्ष के कुछ जो मतलब अंदर एक स्थल के अंदर भाग से निकलती है वो वर्ष के कुछ हिस्सों में ही बहती हैं, ठीक है, और शेष में विलुप्त हो जाती हैं। समान रूप से नदियाँ न्यून वर्षा वाले क्षेत्र में बहती हैं। तो देखिए ऐसी नदियाँ ना जहाँ कम बारिश होती है, जैसे राजस्थान, वहाँ पर होती हैं, तो देखिए ये क्या करती हैं, निकलती हैं और उधर ही स्थल में ही विलुप्त हो जाती हैं। राजस्थान की कई नदियाँ समुद्र में न जाकर नमक की झीलों के जा, में जाकर रेत में समा जाती है। उदाहरण स्वरूप लूनी, माचू, रूपेन आदि नदियाँ कुछ दूरी तक बहकर मरुस्थल में खो जाती है। तो देखिए कुछ नदियाँ क्या है जो राजस्थान में रेत में ही समा जाती है, मतलब वो समुद्र तक नहीं पहुँचती है। एग्जाम्पल लूनी, माचू और रूपेन, ठीक है।
अब देखिए एक सिंधु नदी तंत्र, सिंधु नदी का अपवाह तंत्र हम पढ़ेंगे, बाकी नदियों का हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। तो देखिए सिंधु नदी का उद्गम तिब्बत की कैलाश पर्वत श्रेणी में बोखरचू के निकट एक हिमनद से होता है। सिंधु नदी कहाँ से निकलती है? तिब्बत से, कैलाश पर्वत श्रेणी में बोखरचू के निकट एक हिमनद से। इसे तिब्बत में सिंगी खबान और शेरमुख कहते हैं। अपने उद्गम से निकल के पश्चात लद्दाख और जास्कर श्रेणियों के बीच से उत्तर पश्चिम दिशा में बहती हुई ये दमचौक के पास भारत में प्रवेश करती है। निकलती कहाँ है? तिब्बत से, कैलाश पर्वत श्रेणी में बोखरचू के निकट एक हिमनद से, ठीक है। उसके बाद लद्दाख और जास्कर जो कश्मीर में श्रेणियाँ हैं उनके बीच से बहती है और उत्तर पश्चिम दिशा की ओर बहती हुई ये दमचौक के पास भारत में प्रवेश करती है तथा लद्दाख और गिलगित से प्रभावित होते हुए गॉर्ज का निर्माण कर दर्दिस्तान में चिल्लड़ के निकट पाकिस्तान में प्रवेश करती है। तो ये लद्दाख और गिलगिस्तान जो गिलगित है वहाँ से प्रभावित होते हुए गॉर्ज बनाती है और पाकिस्तान में जो दर्दिस्तान में चिल्लड़ है उसके निकट पाकिस्तान में प्रवेश करती है। भारत में इसकी लंबाई 1114 किलोमीटर तथा कुल लंबाई 2880 किलोमीटर है, ठीक है। सिंधु नदी बाएं और दाएं दोनों तरफ से अनेक सहायक नदियां मिलती हैं। देखिए क्या होता है ना कि ये टॉपिक मैंने इसलिए चुना क्योंकि river system से एक क्वेश्चन जो यूपीएससी में आता ही है एक दो क्वेश्चन, लेकिन सहायक नदियों से भी क्वेश्चन बहुत आते हैं कि इसकी सहायक नदी कौन है, तो ये आपको अच्छे से याद करना है। थोड़ा टफ पड़ता है क्योंकि इतनी सारी सहायक नदियाँ होती है, पर आपको ये याद करना ही करना है। इसको लिखिए, रिवीजन करिए बार बार। तो सिंधु की सहायक नदी जैसे श्योक, गिलगित, शिगार, काबुल, जास्कर, पंचनद जिनको हम बोलते हैं, झेलम, चेनाब, रावी, सतलज, ब्यास, ठीक है। इसमें काबुल के अतिरिक्त दाहिने तट से अन्य मुख्य सहायक नदियाँ कौन सी है? कुर्रम, तोची, गोमल, बियोवा और संगर। तो ये जो इसकी सहायक नदियाँ हैं वो आपको याद करनी है। ये नदियाँ सुलेमान पर्वत श्रेणी से निकलती हैं। पंचनद नदियाँ आपस में मिलकर पाकिस्तान में मिथनकोट के पास सिंधु नदी में मिल जाती हैं। ये जो झेलम, चेनाब, रावी, सतलज, ब्यास है ये पाकिस्तान में मिथनकोट के पास सिंधु नदी में मिलती हैं। सिंधु नदी का मुहाना अरब सागर है। अब सिंधु नदी कहाँ मिलती है? अरब सागर में जाके मिलती है। सिंधु नदी से संबंधित कुछ तथ्य हैं कि सिंधु नदी की लंबाई 2880 किलोमीटर है। भारत में केवल जम्मू कश्मीर के लेह जनपद में प्रभावित होती है। तो ये केवल लेह जनपद में प्रवाहित होती है। सिंधु नदी के दाएं तट पर लेह अवस्थित है, राइट साइड पे है लेह। सिंधु नदी जल समझौते के अनुसार भारत इसकी विसर्जन क्षमता का केवल 20 प्रतिशत भाग ही उपयोग कर सकता है। देखिए एक समझौता हुआ था इंडिया और पाकिस्तान में, सिंधु नदी जल समझौता, इसके अनुसार भारत इसका केवल बीस प्रतिशत भाग ही उपयोग कर सकता है। अब बाकी नदियों के बारे में हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। तब तक के लिए thank you. Please in videos को अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करिए। Thank you.